Hey everyone and welcome back to the channel. किसी भी कंपनी को ग्रो करने के लिए उसको सबसे पहले अपने जो क्लाइंट्स हैं उनको सेटिस्फाई करना होता है, चाहे वो कंपनी प्रोडक्ट बेस्ड है या फिर सर्विस बेस्ड है। उस कंपनी के जो क्लाइंट्स हैं अगर वो खुश है, उस कंपनी के जो क्लाइंट्स हैं उनको अगर सर्विसेज अच्छी मिल रही है, उनके जो प्रॉब्लम्स हैं उनको अच्छे से कंपनी रिजॉल्व कर पा रही है, या फिर जो फैसिलिटीज़ वो चाहते हैं वो फैसिलिटीज़ कंपनी प्रोवाइड कर पाती है, तो डेफिनेटली कंपनी जो है वो बहुत ज़्यादा ग्रो करती है। एंड कंपनी अगर ग्रो करना चाहती है तो उनको ऐसे रिसोर्सेज की ज़रूरत होती है जो कि उनके क्लाइंट्स को हैंडल कर सके, जो कि उनके क्लाइंट्स को डील कर सके। सो that means उनको ऐसे एम्प्लॉयज़ की ज़रूरत होती है जो कि उनके क्लाइंट्स को अप्रोप्रिएटली डील कर सके, सो that company का रेवेन्यू जो है ना वो काफ़ी अच्छा हो सके और कंपनी जो है फ्यूचर में काफ़ी अच्छी ग्रो कर सके। सो, आपके लिए इस वीडियो में मैं एक ऐसी internship लेकर आई हूँ जहाँ पर आप ये की स्किल सीखने वाले हैं, यानी कि आप ये सीखने वाले हैं कि क्लाइंट्स की जो प्रॉब्लम्स है उसको कैसे आप आइडेंटिफाई करेंगे एंड उन प्रॉब्लम्स को आप कैसे रिजॉल्व करेंगे। तो गाइज आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ internship अपॉर्चुनिटी जो कि अवेलेबल है accenture के साथ में। So first of all Accenture अपने आप में ही एक बहुत बड़ा ब्रांड है, तो आपको पता है कैसे क्लाइंट्स जो है वो यहाँ पर होंगे एंड उन क्लाइंट्स को कैसे हैंडल किया जाता है वो यहाँ पर आपको सीखने को मिलने वाला है। Internship का जो टाइटल है वो है गाइज आपका client research and problem identification. So that means आपको क्लाइंट के लिए रिसर्च करना है एंड आपको क्लाइंट के जो प्रॉब्लम्स हैं उसको आइडेंटिफाई करना है। सो, अगर आप ये internship करते हैं गाइस सो डेफिनेटली एक बहुत अच्छी स्किल आप यहाँ पर सीखने वाले हैं। एंड यहाँ पर ये जो अपॉर्चुनिटी अवेलेबल है ये ये accenture के नॉर्थ अमेरिका ब्रांच के साथ में अवेलेबल है। अब आप ये कहोगे कि आप इंडिया में रहते हो तो आप नॉर्थ अमेरिका के लिए कैसे काम कर सकते हो। So let me just tell you guys कि यहाँ पर ये जो internship रहने वाली है ना, ये online internship रहने वाली है। सो, यहाँ पर आप ये internship को ऑनलाइन कंप्लीट करेंगे। सो, यहाँ पर आप ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आप अमेरिका में रहते हैं तभी अप्लाई कर सकते हैं, आप ओवर the world कहीं पर भी रहते हैं। सो स्पेसिफिकली because हम लोग इंडिया में रहते हैं तो इंडिया में आप कहीं भी रहते हैं तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और बहुत सारे बेनिफिट्स भी आपको इस internship से मिलने वाले हैं। सो वो बेनिफिट्स मैं बता देती हूँ, then will discuss कि एग्जैक्टली क्या क्या चीज़ें आपको यहाँ पर सीखने को मिलने वाली है, आपके टास्क कैसे रहने वाले हैं। सो, एक तो सबसे बड़ा बेनिफिट मैंने आपको बता दिया कि आप अपने कंफर्ट के अकॉर्डिंगली यहाँ पर काम कर सकते हैं, कंफर्ट के अकॉर्डिंगली internship कर सकते हैं because ये online internship है। इसके अलावा गाइज ये शॉर्ट टर्म internship है, अप्रॉक्सीमेट थ्री टू फोर आवर्स की internship ये रहने वाली है। सो, बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग प्रोसेस भी नहीं है। थर्ड थिंग गाइज, यहाँ पर जो लाइव प्रोजेक्ट्स होते हैं वो प्रोजेक्ट्स जो कि ऑलरेडी इनके एम्प्लॉयज़ हैंडल कर रहे हैं उन प्रोजेक्ट्स पर आपको काम करना होता है। सो, यहाँ पर जो आपको एक्सपीरियंस मिलता है वो बिल्कुल प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस मिलता है, जिससे आपकी स्किल्स जो है ना और ज़्यादा एनहांस हो जाती है।
एंड गाइज यहाँ पर ये internship कंप्लीट करने के बाद में आपको सर्टिफिकेशन भी मिलने वाला है और इस सर्टिफिकेशन को आप अपने रेज्यूमे पे मेंशन कर सकते हैं, साथ में अपनी लिंक्डइन प्रोफाइल पर भी मेंशन कर सकते हैं। accenture का सर्टिफिकेशन यहाँ पर आपको मिलता है। सो, अभी हम देख लेते हैं कि क्या क्या स्किल्स आप यहाँ पर सीखने वाले हैं एंड उसके बाद में एप्लीकेशन प्रोसेस के बारे में बात करेंगे। सो, स्किल्स की बात करें सो प्रेजेंटेशन स्किल्स आप यहाँ पर सीखेंगे, वर्क प्लानिंग कैसे होती है वो आप यहाँ पर सीखेंगे, क्लाइंट एक्सपेक्टेशंस कैसे सेट की जाती है वो यहाँ पर आप सीखेंगे, स्ट्रक्चर्ड इंटरव्यू कैसे कर सकते हैं वो यहाँ पर आप सीखेंगे, इंटरव्यू गाइड्स जो है वो यहाँ पर आपको मिलने वाले, स्टेक होल्डर एनालिसिस आप यहाँ पर करेंगे, विजुअलाइजेशन आप यहाँ पर करेंगे एंड क्लाइंट कम्युनिकेशन जो है आप यहाँ पर करेंगे। एंड गाइज यहाँ पर आपको फोर टास्क मिलने वाले हैं, जिसमें से आपका जो फर्स्ट टास्क होगा उसमें आपको रिक्वायरमेंट गैदरिंग प्रोजेक्ट पे काम करना होगा। सो, आपको यहाँ पर एक ऐसी कंपनी के प्रोजेक्ट पे काम करना है जो मार्केट में एंटर करना चाहती है, मास कंज्यूमर मार्केट में एंटर करना चाहती है, तो वहाँ पर क्या की एलिमेंट्स होने चाहिए, क्या रिक्वायरमेंट होनी चाहिए, वो सारी चीज़ें आप यहाँ पर गैदर करेंगे। इसके अलावा जो आपका सेकंड टास्क होगा गाइज वो आपका स्टेक होल्डर इंटरव्यू गाइड होगा। इसमें you will learn how to prepare and execute an effective stakeholder interview by asking probing question and actively listening. So यहाँ पर आप क्लाइंट्स से कैसे क्वेश्चन कर सकते हैं, क्लाइंट्स की रिक्वायरमेंट्स कैसे जान सकते हैं, कैसे आप क्लाइंट्स को इंटरव्यू कर सकते हैं, वो यहाँ पर आप सीखने वाले हैं। यहाँ पर जो आपका स्टेप थ्री होगा, टास्क थ्री होगा, उसमें रिक्वायरमेंट गैदरिंग प्रोसेस मैप्स आप सीखने वाले हैं, where you will be learning why a process map is valuable visualization tool and how to create one using an unified modelling language. So basically आपको यहाँ पे ये सिखाया जाएगा कि जो प्रोसेस मैप है, यानी कि कैसे कैसे आपको प्रोसेस को फॉलो करना है, वो कितना वैल्यूएबल है, उसकी क्या ऑथेंटिकेशन है, उसकी क्यों ज़रूरत होती है, वो यहाँ पर आप सीखेंगे। एंड यहाँ पर जो सुपरवाइजर होंगे उनसे आप कनेक्ट करेंगे एंड दो प्रोसेस मैप्स जो है वो यहाँ पर आप जो है क्रिएट करेंगे कंपनी के लिए, सो that practical experience जो है यहाँ पर आपको हो जाए। टास्क फोर में guys requirement gathering requirement gathering knowledge check आपका यहाँ पर होगा। सो बेसिकली यहाँ पर एक शॉर्ट क्विज होगा जिसमें you will learn how to continue learning about client research beyond the job and यहाँ पर जो क्विज है वो आपको कंप्लीट करना होगा। एक और इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन गाइज, आप इसको कंप्लीट कर लेते हैं, इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट कर लेते हैं, इस internship को कंप्लीट कर लेते हैं, तो यहाँ पर आप जो है कंपनी के लिए अप्लाई भी कर सकते हैं एंड कॉन्फिडेंटली आप आंसर भी कर सकते हैं इंटरव्यू के कि आप इस प्रोफाइल के लिए क्यों फिट है। सो, आपके लिए सबसे बड़ा एग्जाम्पल ये होता है कि आप इस प्रोफाइल के लिए इसलिए फिट है because आपने यहाँ पे जो प्रोजेक्ट्स हैं वो हैंडल किए हैं और आप यहाँ से रिव्यू भी चेक कर सकते हैं। ओवर 700 रिव्यूज़ हैं जो कि इस पर्टिकुलर internship को मिले हुए हैं। सो, अगर हम अप्लाई करने की बात करें गाइस, सो यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टार्ट फ्री प्रोग्राम, इस पे आपको क्लिक करना है। नाउ गाइज जो एप्लीकेशन लिंक है वो आपको मिल रहा है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और जब आप लिंक पे क्लिक करेंगे ना तो वहाँ पर आपको ये internship दिख जाएगी। Also guys I would request कि चैनल को आगे share करना, वीडियो को आगे share करना उन कैंडिडेट्स के साथ में जो कि अभी या तो internship सर्च कर रहे हैं या स्कॉलरशिप सर्च कर रहे हैं।
या फिर इंटरव्यू प्रिपरेशन करना चाहते हैं या फिर फ्री कोर्सेज लेना चाहते हैं, तो ये सारा कंटेंट जो आपको चैनल पर मिल जाता है। लेटेस्ट मैंने आपके साथ में एक वीडियो और शेयर की है जहाँ पर मैंने फ्री कोर्स शेयर किया है जो कि आपका एक्सेल का और बिजनेस एनालिसिस का रहने वाला है। अगर वो वीडियो नहीं देखी है तो वीडियो जाकर चेक कर सकते हैं, बिल्कुल लेटेस्ट वीडियो अवेलेबल है। एंड गाइज, अगर आपके कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है, कोई कंसर्न है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। I will be really happy to help you out. I will see you soon with a new and informative video. Till then take care and keep supporting me.